धन्यवाद सवापती मौद्य, आपने मुझे पहली बार अपनी बात इस सदन में रखने का मौका दिया इसलिए सबसे पहले मैं अपने शेत्र की ऐसी समस्या सदन में रखना चाहूंगी जिसका सरोकार जन जन से है मेरे संसद्य शेत्र केराना में रेलवे मंतरालिय से संबंदित विभिन समस्याएं काफी लंबे वक्त से लंबित हैं इनका पूरा कराया जाना आम जंता के सुविधा के लिए बहुत आवशक है सबसे पहले पानिपत केराना मेरट रेल मार्ग का सर्वे कहीं बार कराया जा चुका है लिकिन अभी तक इस रेल मार्ग पर कार्या शुरू नहीं हुआ है हर्याना और उत्तर प्रदेश को जोडने वाला ये बेहद आवशक रेल मार्ग है इस रेलवे लाइन के बनने से हर्याना और उत्तर प्रदेश के सीधे जुड़ जाने से शेतर को बहुत लाब होगा इसके अलावा शामली से प्रियाग राज तक और शामली से वैशनो देवी तक नई ट्रेनों के चलाने की मांग शेत्र के लोग लंबे समय से करते आ रहे हैं प्रयाग राज में उचनियायाले का होना और वैशनो देवी एक धार्मिक तीर्च्थल होने के कारण दोनों स्थानों की कनेक्टिविटी अती आवशक है अंतने दिल्ली शामली साहरनपुर रेल मार्ग पर स्थेत जंधेडी फाटक वरामपुर फाटक के उपर रेलवे पुलों का निर्मान काफी लंबे समय से अधर में लटका हुआ है जिसे शेत्र की जनता बहुत परेशान है इन दोनों रेलवे पुलों का निर्मान जल्दी से पूरा कराया जाना भी बेहत जरूरी है तो अध्यक जी आपके माध्यम से मैं माने रेल मंत्री जी से अनुरोध करूंगी कि कहराना संसद्य शेत्र की इन रेल मांगों का संज्यान लेकर जल से जल में स्तारन कराने की कृपा करें दन्यवाद